बंगाल के चुनाव में mamata banerjee का यह घोषणा करना कि वे nandigram से चुनाव लड़ेंगी, bhowanipore सीट को छोड़ेंगी और भाजपा की ओर से suvendu adhikari को भाजपा का प्रत्याशी nandigram से घोषित किया जाना, सप्ताहांत की ये कुछ घटनाएं हैं जो कई सारे प्रश्न खड़ी करती हैं कि ऐसा क्यों हुआ, किस लिए हुआ, इसके क्या परिणाम होंगे। इसी पर बात करेंगे हम आज के वीडियो में। मैं चार प्रमुख प्रश्नों का उत्तर देना चाहूंगी अपने वरिष्ठ जयदीप मजुमदार की रिपोर्ट के आधार पर, जिसमें सबसे पहला प्रश्न यह है कि nandigram को क्यों चुना mamata banerjee ने। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि जनवरी में ही mamata banerjee ने घोषणा कर दी थी कि वे nandigram से चुनाव लड़ेंगी। ऐसे में उनकी यह घोषणा जो अब आई है वह कोई आश्चर्य की बात नहीं है। लेकिन mamata banerjee ने nandigram को चुना, उसके पीछे उनकी मंशा यह थी कि भाजपा में suvendu adhikari चले गए हैं और भाजपा उनका उपयोग एक स्टार कैंपेनर की तरह करेगी जो अन्य क्षेत्रों में भी प्रचार करेंगे। ऐसे में mamata banerjee चाहती थी कि nandigram तक ही suvendu adhikari को सीमित कर दिया जाए ताकि वे अपनी सीट के लिए ही संघर्ष करते रहें और दूसरे क्षेत्रों में जाकर प्रचार न कर सकें। लेकिन उनकी यह योजना अब आंशिक रूप से विफल हो चुकी है, क्योंकि nandigram के चुनाव दूसरे ही चरण यानी एक अप्रैल को ही है और उसके बाद शेष छह चरणों के लिए suvendu adhikari फ्री हो जाएंगे और वे उन क्षेत्रों में प्रचार कर सकेंगे। लेकिन mamata banerjee क्योंकि पहले ही कह चुकी थी कि वे चुनाव लड़ेंगी, ऐसे में अब उनका वापस हो जाना उनकी एक तरह से हार को दर्शाएगा, इसलिए उन्होंने इस निर्णय को जारी रखा और nandigram से लड़ने की घोषणा कर दी। वहीं अब दूसरा प्रश्न ये होता है कि जो सीट bhowanipore mamata banerjee के पास लगभग उन्नीस सौ इक्यानवे से है, क्योंकि साउथ कोलकाता लोकसभा सीट से वे छह बार सांसद के रूप में चुनाव जीत चुके हैं उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार ग्यारह के बीच, और फिर दो हज़ार ग्यारह से अभी तक दस वर्षों तक यानी दो बार विधायक के चुनाव जीतकर वे उस सीट पर बनी रही थी, तो उस सीट को वे क्यों छोड़ रही हैं? इस पर भाजपा आरोप लगाती है कि mamata banerjee को इस पर विश्वास नहीं है कि वे bhowanipore से जीत सकती हैं, इसलिए वे इस सीट को छोड़ रही हैं। वहीं तृणमूल बचाव में यह कहती है कि mamata banerjee को पूरा विश्वास है कि वे nandigram से जीत सकती हैं, इसलिए वे एक ही सीट पर चुनाव लड़ रही हैं, उन्हें किसी प्रकार का भय नहीं है जो उन्हें दो सीटों से चुनाव लड़ना पड़े। लेकिन वास्तविकता क्या है? वास्तविकता यह है कि mamata banerjee के bhowanipore में जो लोग रहते हैं उनमें से साठ प्रतिशत गैर बंगाली हिंदू हैं। आपने देखा होगा चुनाव अभियान के दौरान mamata banerjee किस तरह से आउटसाइडर्स वर्सेस बंगाली का कार्ड खेलती हैं। वह अवश्य ही इन मतदाताओं को आहत करता होगा, क्योंकि ये लोग बंगाल के मूल निवासी नहीं हैं बल्कि बाहर से आकर बसे हैं। डैमेज कंट्रोल के लिए mamata banerjee ने यह तो अवश्य कह दिया कि बंगाल में रहने वाले सभी लोग बंगाली हैं, लेकिन फिर भी इन लोगों की भावनाएं आहत हो चुकी हैं।
अब जो शेष 40 प्रतिशत हिंदू बचे, यानी बंगाली हिंदू बचे, वे भी mamata banerjee की कई नीतियों से परेशान हैं, विशेषकर मुस्लिम तुष्टिकरण से, और इसलिए हो सकता है उनके मन में भी mamata banerjee के विरोध में असंतोष हो। इसके अलावा mamata banerjee bhowanipore क्षेत्र में ही अधिकांश समय तक रही हैं और वे अपने क्षेत्र में देखते हैं कि उनके और उनके रिश्तेदारों के नाम पर कई सारी बेनामी संपत्तियां हैं। ऐसे में mamata banerjee पर भ्रष्टाचार का आरोप जो लगता आया है वह वो लोग स्थानीय रूप से ज्यादा समझ सकते हैं और इसलिए उनके मन में उनके खिलाफ असंतोष है। इसके अलावा जो भाजपा है वह भी bhowanipore सीट में अपनी जगह बना रही है, क्योंकि जैसा मैंने बताया कि कोलकाता साउथ की लोकसभा क्षेत्र में यह आता है और 2014 में जब तथागत रॉय भाजपा के प्रत्याशी थे यहाँ से, तब वे इस जो विधानसभा क्षेत्र है वहां पर ज्यादा मतों से आगे थे तृणमूल कांग्रेस से, लेकिन कुल मिलाकर वे ये चुनाव हार गए थे। वहीं 2019 में भी काफी कम लीड थी और इसका कारण यह था कि भाजपा का जो प्रत्याशी था वह उतना पॉपुलर नहीं था, जिसके कारण से भाजपा यहाँ नहीं जीत सकी। लेकिन भाजपा लगातार इस क्षेत्र में अपनी पैठ बना रही है और स्वयं mamata banerjee, उनका विक्ट्री मार्जिन भी आधे से भी कम हो गया है। जहां पर वे सत्तावन हजार वोटों से चुनाव लड़ी थी, जीती थी, वहां पर वे मात्र 2016 में 25,000 वोटों की मार्जिन से ही चुनाव जीत सकी थी। ऐसे में bhowanipore सीट एक अनसेफ सीट है, ऐसा माना जा सकता है। अब प्रश्न यह होता है कि mamata banerjee ने शोभनदेव चट्टोपाध्याय को क्यों खड़ा किया bhowanipore से। शोभनदेव चट्टोपाध्याय एक ट्रेड यूनियनिस्ट रहे हैं जो उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब mamata banerjee ने तृणमूल कांग्रेस की स्थापना की तो उनके साथ आ गए थे। इसके बाद से अब तक वे एक वरिष्ठ नेता के रूप में हो चुके हैं और यदि mamata banerjee उन्हें टिकट नहीं देती तो हो सकता है कि लोगों में नाराजगी होती और वे भाजपा से भी मिल सकते थे। इसलिए mamata banerjee ने उन्हें टिकट तो दे दिया, लेकिन एक अनसेफ सीट का टिकट दिया। अनसेफ सीट किस लिए? क्योंकि, अ, mamata banerjee के एक व्यक्ति हैं पूर्णेंदु बोस, जो कि एक वामपंथी ट्रेड यूनियनिस्ट हैं, जो कि एक radical organisation communist Marxist Leninist से संबंध रखते हैं और वे वाम मोर्चा के विरुद्ध थे। जब 2006 में mamata banerjee मात्र 30 सीटें जीत सकी थी दो, दो सौ चौरानवे में से, तब वे आए उनकी सहायता करने के लिए नवंबर में और उन्होंने ही सुझाव दिया था mamata banerjee को सिंगुर में कि किसान में असंतोष है टाटा मोटर्स को लेकर और इस आंदोलन को आगे बढ़ाया जाए। ऐसे में nandigram के आंदोलन में बोस ने उनकी सहायता की थी। साथ ही नक्सलियों से भी उनका संबंध है, जिनमें से एक है डोला सेन, जो वर्तमान में राज्यसभा सांसद हैं तृणमूल की ओर से। वे सब मिलकर nandigram में उनकी सहायता कर सकती हैं, क्योंकि जो मसल पावर चाहिए था mamata banerjee को उस समय nandigram आंदोलन के समय, तब इन्होंने नक्सलियों की सहायता से वह पहुंचाया था। और अब mamata banerjee को जब nandigram जीतना है तो वे इन लोगों पर आश्रित हैं और वहीं दूसरी ओर शोभनदेव चट्टोपाध्याय उनके लिए एक बूढ़े व्यक्ति हो चुके हैं जो उनकी अधिक सहायता नहीं कर सकते।
अब ध्यान देने वाली बात यह है कि बोस और चट्टोपाध्याय के बीच बनती नहीं है और बोस ने ही तथाकथित रूप से mamata banerjee को कहा था कि उन्हें टिकट नहीं दिया जाए, लेकिन mamata banerjee और नेताओं को परेशान और उन्हें निराश नहीं करना चाहती थी, इसलिए उन्हें टिकट तो दे दिया, लेकिन बोस को खुश रखने के लिए उन्होंने उन्हें वह टिकट दिया जो अनसेफ सीट का था। इसके अलावा ध्यान देने वाली बात यह है कि बोस से यह कह दिया गया है कि 2011 और 2016 में वे जहां विधायक बने थे उस सीट पर चुनाव न लड़ें, बल्कि mamata banerjee की पूरी सहायता करें nandigram में और mamata banerjee उन्हें मंत्री बनाएंगी। साथ ही जो विधान परिषद उन्नीस सौ उनहत्तर में को समापन कर दिया गया था उसे फिर से स्थापित करने की बात की गई है और mamata banerjee उसकी सहायता से उन्हें मंत्री पद देंगी, ऐसा आश्वासन बोस को दिया गया है। और बोस अब उनकी सहायता करेंगे जमीनी स्तर पर nandigram में लोगों को जुटाने में, जैसा कि उन्होंने 2007 के आंदोलन में किया था। अब हम अंतिम प्रश्न में आते हैं कि suvendu adhikari और mamata banerjee के बीच nandigram का जो ये मुकाबला होगा वह कैसा होगा। तो सबसे पहले आप ये समझ लें कि nandigram जीतना आसान नहीं होगा mamata banerjee के लिए, क्योंकि जो अधिकारी प-, परिवार है जिसमें suvendu adhikari के पिता शिशिर, वे एक लोकसभा सांसद हैं, उनके भाई दिव्येंदु लोकसभा सांसद हैं तामलुक सीट से, और तामलुक क्षेत्र में ही nandigram विधानसभा क्षेत्र आता है। इसके अलावा उनके एक दूसरे भाई हैं जो पूर्व में नगर पालिका और नगर परिषद के प्रमुख रह चुके हैं। ऐसे में mamata banerjee यह समझ सकती हैं कि अधिकारी परिवार का जो पूर्वी मिदनापुर है और पश्चिमी मिदनापुर है वहां पर अच्छी खासी पैठ है और यह जो nandigram सीट है वह पूर्वी मेदिनीपुर में आती है। ऐसे में अधिकारी परिवार का वर्चस्व तो यहाँ रहेगा ही। अब mamata banerjee को विश्वास है मुस्लिम वोट बैंक पर, जो कि यहाँ पर 25% भाग बनाता है, लेकिन अब्बास सिद्दीकी, जिन्होंने इंडियन सेकुलर फ्रंट नाम की एक पार्टी खोली है, वो उन्होंने गठबंधन कर लिया है कांग्रेस और वामपंथ के साथ और nandigram में उनके काफी फॉलोअर्स हैं। ऐसे में mamata banerjee को जिन मुस्लिम वोट्स का आश्वासन है वह हो सकता है उनके खाते में न आए और दूसरी तरफ चले जाएं। ऐसे में mamata banerjee के लिए चुनौती और बढ़ जाएगी। साथ ही जो स्थानीय असंतोष है, क्योंकि mamata banerjee ने आंदोलन में तो nandigram का उपयोग किया, लेकिन बाद में क्षेत्र के विकास पर अधिक ध्यान नहीं दिया गया, वह भी mamata banerjee के विरोध में जा सकता है। और भाजपा भी धीरे-धीरे इस स्थान पर अपनी पैठ बना रही है, क्योंकि 2016 में जहां उसे 10,000 वोट मिले थे इस विधानसभा क्षेत्र में, वहीं 2019 के विधानसभा क्षेत्र की गणना करें तो वह 67,000 वोट पर उसे प्राप्त हुए थे। ऐसे में भाजपा भी एक चुनौती बन रही है mamata banerjee के लिए और हो सकता है कि mamata banerjee को स्वयं भी विश्वास न हो nandigram जीतने का, इसलिए जब उन्होंने घोषणा की थी तब टॉलीगंज के लिए उन्होंने कहा था कि हो सकता है उस अरूप मिश्रा की जगह वे वहां पर चुनाव लड़ें।
ऐसे में कुछ दिन तक mamata banerjee nandigram जाकर देखेंगी वहां की हवा कैसी है। यदि उन्हें लगा कि वह उनके विपरीत जा रही है तो हो सकता है वह दूसरे विधानसभा क्षेत्र से एक नामांकन भर दें, क्योंकि जो तारीख है 27 मार्च अंतिम तारीख है, जो अन्य चार अंतिम क्षेत्र में अंतिम चरण के जो चुनाव होने हैं उनके लिए, तो वहां पर mamata banerjee हो सकता है 27 मार्च तक यदि उन्हें समझ में आ जाए तो वे नामांकन पत्र भर दें दूसरी सीट से। और nandigram के लिए एक चीज यह स्पष्ट हो गई है कि bhowanipore छोड़ने से bhowanipore एक अनसेफ सीट है और इसलिए शोभनदेव चट्टोपाध्याय को वह दी गई है, वरना उसके पीछे इतनी सारी गणना नहीं की जाती। मैं हूं निष्ठानुश्री, देखते रहें Swarajya.